Hello friends, welcome back to my channel. आज का इस वीडियो में बहुत ही सुंदर डिजाइनर स्लीव्स बना के तैयार की है, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले इसके लंबाई ली है पंद्रह इंच, इसकी चौड़ाई है फाइव पॉइंट फाइव इंच। नीचे की ओर हमने पेपर पेस्टिंग लगा ली है और यहाँ पर थोड़ी सी फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, दोनों साइड ही हमें थोड़ी थोड़ी फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो पहले सबसे हमारा जो पहला काम है वो बॉर्डर तैयार करना है। तो देखिए यहाँ पर एक साइड हमने इसको तैयार कर ली है और इस बॉर्डर में खूबसूरत डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर दोनों साइड, चलिए पहले हम इसको स्टिचिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर कम्प्लीटली स्टिचिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा धागा, एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। कट करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर लेस हमने लगाई है। अगर आपका पास इस तरीके से लेस नहीं है, कोई भी डिज़ाइनर लेस हो या फिर प्लेन लेस भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो हमने कुछ इस तरीके से लेस यूज़ किए हैं। तो यहाँ पर लेस के सहायता से और मोती के सहायता से इस खूबसूरत डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपका पास कोई भी प्लेन फैब्रिक है उसको खूबसूरत लुक दे सकते हैं। कुछ आपको यूनिक डिज़ाइन करना है और बस कुछ लेस या फिर कुछ मोती के सहायता से आप खूबसूरत डिज़ाइनर स्लीव्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर इस लेस को हमने दोबारा से अप्लाई किया है और डबल करते हुए लगा दी है। तो कुछ इस तरीके से दोनों साइड में इस लेस को हम पहले अटैच कर लेंगे। तो देख ही सकते हैं दोनों लेस हमने लगा के तैयार कर ली है। अब यहाँ पर इन साइड में भी लेस लगा लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से पहले स्टिचिंग करके इस जो हमारा नीचे वाला बॉर्डर है उसको हम तैयार कर लेंगे। तो हमारा जो स्लीव्स है वो आसान तरीके से और कुछ बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाती है। तो फिर से हम एक लेस यहाँ पर लगाएंगे, सेम डिज़ाइन रखेंगे। ऊपर और नीचे में थोड़ी सी हमने इसको बॉर्डर लुक देने की कोशिश की है। तो देख ही सकते हैं लेस के सहायता से इस बॉर्डर है इसका लुक बहुत ही सुंदर आने वाली है। तो अब यहाँ पर हम देख लेते हैं मेजरमेंट करके और चलिए ऊपर वाला हिस्सा को तैयार करते हैं। तो इसके लंबाई रखे हैं सत्रह इंच, इसके चौड़ाई ली है एट पॉइंट टू इंच और इसको यहाँ से लेनी है फाइव पॉइंट फाइव इंच और यहाँ पर सेवन पॉइंट में एक मार्क लगा देंगे। मार्क लगाने के बाद यहाँ पर छोटा सा कट लगाएंगे, मिडिल पॉइंट में भी एक छोटा सा कट लगानी है। कट लगाने के बाद यहाँ पर हम थोड़ी सी छोड़ते हुए इस प्लेटेस को उठाना है और कुछ इस तरीके से इस प्लेटेस को लगाते जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने जहाँ पर कट लगाए हैं वहाँ तक इस प्लेटेस को पहले डाल लेते हैं।
तो कुछ इस तरीके से इस प्लेटेस को हम लगा लेंगे। तो यहाँ तक ही हम इस प्लेटेस को डालना है और यहाँ तक हम इस प्लेटेस को डालने के बाद यहाँ पर धागा को कट कर लेंगे। अब कट करने के बाद दूसरे साइड को प्लेटेस को भी उल्टा करते हुए सेम तरीका फॉलो करते हुए इन साइड के प्लेटेस को भी हम कम्प्लीटली लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना। जब भी हम नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, नीचे के ओर हमने कम्प्लीटली स्टिचिंग कर ली है। अब ऊपर के ओर जो हमारा प्लेटेस है उसे अच्छी तरीके से बिठाएंगे, उसके बाद यहाँ पर सीधा इसको स्टिचिंग कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से स्टिचिंग करना होगा। उसके बाद दूसरे साइड को प्लेटोस को भी हम अच्छी तरीके से बिठाना है, प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से इसके लुक आई है। तो हमने जो बॉर्डर तैयार की थी उस बॉर्डर को यहाँ पर लगा लेंगे। तो देख लेते हैं मिडिल में रख के जो हमारा बॉर्डर छोटा बड़ा अगर हो भी जाती है तो कितना छोटा बड़ा होता है उसे हम बाद में कट करेंगे। तो पहले चलिए स्टिचिंग कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से रखना है, नीचे के ओर रखना है हमारा ऊपर वाला हिस्सा और बॉर्डर को ऊपर पर रख के रखते हुए इसे सीधा स्टिचिंग कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा बॉर्डर था वो कम्प्लीटली लग चुकी है। आप चाहो तो यहाँ पर डबल स्टिचिंग भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए देख लेते हैं हमारा कहाँ तक मार्जिन चाहिए होगा। तो हमने फाइव पॉइंट में एक मार्क लगाए हैं और फाइव पॉइंट के मार्क हिसाब से ही हम इस बॉर्डर को तैयार करेंगे, क्योंकि अंदर के साइड मोती देने के कोई भी फायदा नहीं है। तो अगर आपको जितना भी डिज़ाइन करना चाहिए आप उतना पर ही लेना होगा, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा डिज़ाइन करके अंदर के साइड अगर फोल्ड हो जाती है तो बहुत दिक्कत होती है। तो इसके इस इसके इसीलिए हमने यहाँ पर पहले मेजरमेंट करने के बाद इसको लगाना स्टार्ट की है। तो कुछ इस तरीके से एक के ऊपर एक रखते हुए थोड़ी सी मार्जिन छोड़ेंगे और यहाँ पर सीधा इसको मोती लगाते जाएंगे। तो लाइन अप करते करते इस मोती को कंप्लीट लगा लेंगे। तो चलिए एक के ऊपर एक रखते हुए थोड़ी सी मार्जिन छोड़नी है और यहाँ पर मोती अच्छी तरीके से स्टिचिंग कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से इस लाइन लाइनअप के अनुयायी इस मोती को लगाएंगे। फिर से हम दोबारा इसमें घुमा देंगे। तो यहाँ पर टाका भी लगाना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर हैंड स्टिचिंग हो रहा है तो यहाँ पर अच्छे से स्टिचिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। अब इसको मिडिल में हम मोती को लगाएँगे। तो देखने में तिरछी वाली एक लुक देती है। तो यहाँ पर फिर से हम मोती पे, फिर से हम मिडिल में सुई धागा के मदद से इस मोती को अटैच करेंगे। तो देख ही सकते हैं तिरछी करते हुए इसको लगानी है। तो चलिए फटाफट से इसको तैयार कर लेते हैं। तैयार करने के बाद दिखाते हैं इसके फाइनल लुक। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर करना। तो देख ही सकते हैं कितना इजी तरीका से इतना खूबसूरत डिजाइनर स्लीव्स बन के तैयार हो चुकी है। अगर वीडियो पसंद आ भी जाए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो देखिए यहाँ पर कम्प्लीटली इसके फाइनल लुक देख सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना।